khargone जिले की ग्राम पंचायत दाउदखेड़ी में पंचायत कर्मियों की लापरवाही से एक मृतक व्यक्ति को मजदूरी पर बताकर बैंक खाते में उद्यानिकी विभाग से मिली योजनाओं की राशि डालने पर मामला सामने आया है। इस लापरवाही का खुलासा उस वक्त हुआ जब मृतक के परिजनों को बैंक में पी एम जीवन ज्योति योजना के तहत बीमा क्लेम राशि नहीं मिली। परिजनों ने मामले में जांच और कार्रवाई की मांग को लेकर उद्यानिकी विभाग पहुंचकर शिकायती आवेदन सौंपा है। शिकायत लेकर पहुंचे अमित राठौड़ ने बताया कि उनके पिता मोजीलाल का तेरह जून दो हज़ार इक्कीस को निधन हुआ है। उनका बैंक खाता भारतीय स्टेट बैंक शाखा बिस्टान में है। हर वर्ष पिता के बैंक खाते में पी एम जीवन ज्योति योजना की राशि कटती थी। जब बैंक में बीमा क्लेम राशि की मांग की गई तो पता चला कि खाते में मौत के बाद भी उद्यानिकी विभाग से राशि आ रही है, इस कारण क्लेम पास नहीं हो रहा है। khargone से जयंत गुप्ता की रिपोर्ट।
पहुंचा।
ये शिकायतकर्ता अभी हमारी संज्ञान में पहली बार आया है। अगर इसमें जो भी दोषी होगा उसमें वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
नहीं, इसमें बताया जा रहा है कि मृतक के नाम से पैसे निकल रहे थे।
नहीं, ये शिकायतकर्ता ने आज पहली बार मुझे संपर्क किया। अगर इसमें जो भी दोषी होगा उसमें वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
नहीं तो क्या शिकायत करी आपने?
उन्होंने बोला कि मृतक के नाम से राशि निकल रही, तो अभी शिकायत आज दिया उन्होंने। देखें
कौन सी कौन सी योजना में निकल रही थी?
ये शायद मनरेगा
मनरेगा। तो अब क्या कार्रवाई करेंगे?
जो भी शासन की वैधानिक कार्रवाई होगी भाई, कैसे दिखवाते हैं पहले क्या है इसमें,
अगर कोई दोषी है तो?
वैधानिक कार्रवाई करेंगे उस पर। ठीक है।
पीढ़ी से हम लोगों ने शिकायत करी है कि मेरे काका श्री तेरह मई दो हज़ार इक्कीस में एक्सपायर हो चुके हैं और उनके खाते में अभी तक उद्यानिकी विभाग द्वारा मास्टर का पैसा डल रहा है, मजदूरी दिखा रहे हैं इस महीने की इक्कीस तारीख तक। इस कारण से हम लोगों को जो प्रधानमंत्री का जीवन सुरक्षा बीमा योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा है। तीन सौ तीस रुपये वाला बीमा दो हज़ार उन्नीस से अभी तक रेगुलर है, लेकिन अभी बैंक का कहना है कि किसी कारण से वो निरस्त हो रहा है और ब्रांच मैनेजर ने बोला है कि जो सरकारी योजना का पैसा आपके खाते में डल रहा है, इस कारण से ये तुम्हारे को योजना का लाभ नहीं मिल रहा।
अच्छा, अभी पे, पे, पहले कई पैसे डाले हैं?
उनके खाते में अभी स्टेटमेंट निकाला है तो उसमें ये जो मास्टर के पैसे अभी उसमें क्रेडिट दिखा रहे हैं।
किसने किया ऐसा?
ये उद्यानिकी विभाग से पैसा आया हुआ बता रहे हैं, जो पौधे वगैरह वो लोग देते हैं उसमें किसान द्वारा लगाया गया है।
किसने किया है इसमें नाम?
ये ये आ, हमने उद्यानिकी विभाग में जाके शिकायत करी तो उन्होंने बताया था कि आ, अमर सिंह पिता करण सिंह, उनके खेत में जो पौधे लगाए हुए हैं उन्होंने ये आ, नाम दिया था वहाँ पे और मजदूरी का लगाया था उन्होंने मास्टर, इस कारण से ऐसा हुआ है।
अब क्या मांग करी आपने?
हमने मांग करी है कि तत्काल कार्रवाई की जाए और ये जो पैसा सरकारी योजना का हमारे काका श्री के खाते में आ रहे हैं वो बंद कर दिया जाए और जो तीन सौ तीस रुपये वाली जो प्रधानमंत्री जीवन लाभ योजना है वो तत्काल हितग्राही के खाते में जमा करने की कृपा करें।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अमृत राठौर है, मैं ग्राम दाउदखेड़ी का रहने।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।